अगर आप भी अनफोल्ड यू के एक इंडिपेंडेंट एजुकेशनल काउंसलर हैं और आप भी डेमो लोगों को देते हैं, यानी लोगों को जब आप हमारे कोर्स के बारे में बताएँगे या किसी भी क्लास का सब्सक्रिप्शन परचेज करवाते हैं या सब्सक्रिप्शन के बारे में सजेस्ट करते हैं तो आपको ज़रूरत पड़ती है कि आप अपने स्टूडेंट्स या पेरेंट्स को दिखाएँ कि एग्जैक्टली वो कौन कौन से टॉपिक को लेने वाले हैं और कौन कौन से टॉपिक वो कवर करेंगे हमारे अनफोल्ड यू के स्टडी मटेरियल में। तो यहाँ पे आपको मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें दिखा रहा हूँ। जी, ये हमारा unfold you dot com company का ऑफिशियल वेबसाइट है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं दोबारा से पेस्ट कर रहा हूँ यहाँ पे W W W dot unfold you dot com. ये कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे आप जाना है आपको, और ये ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दिखानी होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेलेक्ट बोर्ड का ऑप्शन आता है। यहाँ पे हिंदुस्तान में जितने भी बोर्ड्स अवेलेबल है सारे बोर्ड्स आ जाएँगे। फॉर एग्जांपल मैंने C B S E select कर लिया, आप जो भी बोर्ड सेलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्लास सेलेक्ट करने की ज़रूरत होगी, यानी फॉर एग्जांपल मैं सेवन्थ क्लास सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप जिस भी क्लास का दिखाना चाहते हैं उस क्लास को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप ये दिखा रहे हैं तो आपका इंटरनेट कनेक्शन बहुत हाई स्पीड का होना चाहिए, क्योंकि अगर आप इंटरनेट कनेक्शन आपका स्लो होगा तो बफरिंग करते करते, लोडिंग करते करते ही पेरेंट्स आपके बोर हो जाएँगे कि ओ माई गॉड, आप कितना कितना नेट इनका स्लो चल रहा है। तो आप देख लेना है कि आप जिस भी लोकेशन में जा रहे हैं वहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन कौन सा फास्ट चलता है। ओके, वो कौन सा फास्ट चलता है वो आपको देखना है, वो आपका प्रॉब्लम है, वो आप आइडेंटिफाई करना है किस तरीके से। नहीं तो नॉर्मली मैं जो इस्तेमाल करता हूँ, मैं एयरटेल का इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि एयरटेल का हाई स्पीड थोड़ा इंटरनेट होता है। तो अगर आपके एरिया में एयरटेल हो सकता है जियो स्पीड में चलता हो तो आप देख सकते हैं। मैं सर्च पे क्लिक कर रहा हूँ और सर्च पे मैंने जैसे ही क्लिक किया आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सारे क्लासेस के आ जाते हैं। के जी से फर्स्ट का भी आ जाता है, आप जैसा आप देख रहे हैं, फर्स्ट का भी आ गया, अलग अलग टॉपिक, सेकंड का आ गया, तो इस तरीके से अलग अलग आ रहा है। फॉर एग्जांपल मैं सेवन्थ को देख रहा था तो सेवन्थ में मैंने ओपन किया और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में आपको कंसेप्चुअल वीडियो हिंदी इंग्लिश में मिल जाएंगे, सब टॉपिक के वीडियो हिंदी इंग्लिश में मिल जाएंगे, होमवर्क हेल्प, होमवर्क हेल्प के क्वेश्चन वीडियोस आपको मिल जाएंगे, हिंदी इंग्लिश में क्विक रिव्यू आप कर सकते हो, M C Qs, homework help with extra question भी आपको मिलेगा। अगेन साइंस में आपको इस टाइप के मटेरियल्स मिल जाएंगे, सोशल स्टडीज़ में भी आपको बहुत सारे कैटेगरीज मिलेंगे, जनरल कंप्यूटर है, जनरल बेसिक्स इंग्लिश, तो ये सारे आपको कैटेगरीज है जो आपको मिलेगा। इवन अगर आपको उनके चैप्टर के डिटेल क्लिक करना है तो व्यू चैप्टर डिटेल पे आप जाएंगे तो यहाँ पे इस तरीके से जो भी उनको चैप्टर्स उस टॉपिक पे मिलना है उनका सब्जेक्ट वाइज वो सारे चैप्टर्स उनको मिल जाएगा। यहाँ पे लगभग यहाँ पे पंद्रह चैप्टर आप देख सकते हैं कि पंद्रह चैप्टर बेसिक्स मटेरियल में है और एडिशनल मटेरियल में भी करीबन तेरह चैप्टर है, क्योंकि हर एक बोर्ड्स अलग होते हैं, उनके कैटेगरीज अलग होते हैं और कैटेगरीज अलग होने की वजह से हो सकता है कि पब्लिकेशंस भी कई बार अलग कर देते हैं कई प्राइवेट स्कूल वाले, तो उनके चैप्टर ऊपर नीचे हो सकते हैं लेकिन टॉपिक्स वही होता है। तो इन्होंने एडिशनल मटेरियल का भी कंटेंट दिया है ताकि अगर आपके चैप्टर ऊपर नीचे हो तो आप अपने अकॉर्डिंगली एक अपना कैरिकुलम सेट करके पढ़ाई कर सकते हो। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अगेन मैं साइंस ओपन कर रहा हूँ तो साइंस में भी आपको अलग अलग चैप्टर्स इस तरीके से मिल जाते हैं। यहाँ पे मैं जस्ट आपको यहाँ पे ओपन करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे फॉर एग्जांपल सारे चैप्टर आपको मिल रहे हैं। मैं जस्ट एक डेमो दे देता हूँ आपको, थोड़ा और भी डिटेल किस टाइप की चीज़ें होंगी। जैसे यहाँ पे मैंने एक चैप्टर को ओपन किया तो यहाँ पे basic conceptual video, sub topic videos, homework help, quick be quick more, evaluate yourself. Like मैं बेसिक कंसेप्चुअल वीडियो पे व्यू मोर करता हूँ तो यहाँ पे एक्चुअली मुझे you are not allowed to access this page, क्योंकि मैंने अभी लॉगिन नहीं किया इसीलिए अलाउड नहीं हूँ मैं। लेकिन यहाँ पे वीडियोस वगैरह आपको मिल जाएंगे, सब टॉपिक वीडियो, इस तरीके की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो ओवरऑल आप इस साइट के हेल्प को, साइट का हेल्प लेके आप इस तरीके से अपने पेरेंट्स को, अपने स्टूडेंट्स को बता सकते हैं कि एग्जैक्टली उनको किस किस कैटेगरी में क्या क्या मिलने वाला है, बाकी क्या मिलने वाला है, अंदर क्या होगा, उसके लिए आप उनको फ्री डेमो सजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप फ्री डेमो हमारा पहला दो चैप्टर आप फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं। किसी भी किसी भी बोर्ड में है या किसी भी सब्जेक्ट का आप टॉपिक ले रहे हैं या किसी भी क्लास का ले रहे हैं तो पहला दो चैप्टर आप ईजिली एक्सेस कर पाते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैंने सोशल स्टडी ओपन किया, हिस्ट्री, सिविक्स और जियोग्राफी, सारे चैप्टर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अगेन हर चीज़ में आपको वही मिलेगा जो मैं आपको बताना चाह रहा था। तो ये सारे कंटेंट्स आपको मिलेंगे। तो ये आप एज ए टूल इस वीडियो को आप इस्तेमाल कर सकते हैं उन सभी टीम मेंबर्स को दिखाने के लिए जो काउंसलिंग करने जा रहे हैं या फिर कोई ऑनलाइन ही काउंसलिंग कर रहा है। तो आप इस वीडियो को फॉलो करके वो अपने टीचर और पेरेंट्स, I mean to से अपने पेरेंट्स और स्टूडेंट को दिखा सकते हैं कि एग्जैक्टली क्या टॉपिक और क्या कंटेंट उनको मिल रहा है, राइट। तो I hope, मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आपको वो सारी क्लैरिटी मिल गई होगी जो एक्चुअली में आप लेना चाहते थे, और आप अब आगे से इस वीडियो को फॉलो करके आगे से आसानी से आप उन सभी लोगों को जो आपके टीम मेंबर्स हैं या फिर वो पेरेंट है या स्टूडेंट है, उन लोगों को आप बता सकते हो कि किस तरीके से आप और आपके टीम अनफोल्ड यू के वेबसाइट पे जाके अपने पेरेंट और स्टूडेंट को चैप्टर्स दिखा सकते हैं, समझा सकते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स अवेलेबल है, किस कैटेगरी में अवेलेबल है और कौन-कौन से की फीचर्स हमारे एप्लीकेशन पे आपको मिलने वाला है, राइट। तो ये वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, स्पेशली आप अपनी टीम में शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी पता चले कि एग्जैक्टली ये क्या हो रहा है और ये किस तरीके से किया जाता है। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा और एज अ पेरेंट भी अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो ऑब्वियसली सी बात है कि आप खुद ही चेकआउट कर सकते हैं और जो भी है एजुकेशनल काउंसलर आपको आपको या किसी एजुकेशनल काउंसलर ने आपको इस अनफोल्ड यू के बारे में बताया है तो ऑब्वियसली सी बात है कि आप उनको कांटेक्ट कीजिए वो और वो आपको हेल्प करेंगे कि एग्जैक्टली आप किस तरीके से सब्सक्रिप्शन को परचेज कर सकते हैं, या फिर इस वीडियो को आप डायरेक्टली किसी यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगा जहाँ पे आप हमें कॉल कर सकते हैं और हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको क्लियर करेंगे कि किस तरीके से आप पेड सब्सक्रिप्शन लेके हमारे सारे अनलिमिटेड फीचर्स को एंजॉय कर सकते हो। और अगर आपको इसी तरीके से मेरे चैनल के माध्यम से अगर आपको रेगुलर अपडेट्स चाहिए अनफोल्ड यू से रिलेटेड, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे अपडेट्स मैं आपको बैक टू बैक देने वाला हूँ। कुछ चीज़ें मिस ना हो जाए फिर आप बोलेंगे कि ये मुझे बताया नहीं गया। ओके, तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करना अब आपके लिए बहुत ज़रूरी हो चुका है। और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना डेफिनेटली है। अपनी टीम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर वीडियो के माध्यम से अगर आप मैं कुछ भी अच्छा कर पा रहा हूँ और आपको हेल्प कर पा रहा हूँ तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार दीजिए, लाइक कीजिए, ताकि मुझे लगे कि डेफिनेटली मैं आप लोग के लिए सच में कुछ बढ़िया कर रहा हूँ। और अगर आप इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी और भी टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी अगर आप अपनी राय देना चाहते हैं, कुछ भी बोलना या बताना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं जल्द से जल्द कोशिश करूँगा आपके कमेंट का रिप्लाई करने के लिए। अगर आप कोई वीडियो रिक्वेस्ट वीडियो रिक्वेस्ट डाल रहे हैं कि मुझे इस टाइप की वीडियोस बनाने चाहिए, तो डेफिनेटली आने वाले समय में मैं आपको इस टाइप के भी वीडियोस बना के दूंगा जो आपको हेल्प करेगा हमारे बिजनेस को डेवलप करने के लिए, आपको डेवलप करने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में आगे की जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपने अपना कीमती समय दिया और मुझे ध्यानपूर्वक आके सुना और समझा, इसके लिए आपका प्रेम पूर्वक धन्यवाद।